तो अब हम लोग बात करेंगे कि Components क्या होता है React में। तो देखो, React जो होता है वो बस Components के बारे में ही होता है। हम लोग Components में ही काम करते हैं React में। React is all about components. React मतलब आप Component बना रहे हो और उस पर काम कर रहे हो, ठीक है। तो Components होता क्या है? तो जो भी हम यूजर इंटरफेस बनाते हैं, मतलब कि वेब पेज बनाते हैं, उस पर कोई भी Component जो HTML टैग है वो एक Component बन सकता है। या तो वो अकेला HTML टैग हो या पांच छह HTML टैग को मिला के हमने कुछ बनाया है, उसको हम लोग Component बोल सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हमने कोई बटन बनाया है एंकर टैग से तो वो एक Component हो सकता है, या फिर हमने क्या किया है, एक मेन्यू बनाया है, वो भी Component हो सकता है। या फिर हम लोग मान लो एक ऐसा कार्ड बनाते हैं जिसमें नाम रहता है, उसका प्रोफाइल रहता है, सब कुछ, तो इसको भी हम लोग एक Component बोल सकते हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ पे एक ही HTML एलिमेंट को हमने Component बोल दिया, और यहाँ पे देखो मिक्स करके जो हमने कुछ बनाया उसको भी Component बोल देते हैं, ठीक है। तो Component कुछ भी हो सकता है और यूजर इंटरफेस में हर चीज Component है, ठीक है। देखो तो जैसे एक बटन भी Component हो सकता है, मेन्यू भी हो सकता है, या फिर ये कार्ड हो सकता है। अब जैसे देखो ये एक वेबसाइट है, ठीक है, तो इसके अंदर हर चीज को हम लोग Component में ब्रेक कर सकते हैं, ठीक है। हम लोग जब जनरली HTML CSS बनाते हैं तो क्या करते हैं, एक वेब पेज बना देते हैं पूरा का पूरा एक ही साथ। बट React में क्या करते हैं, हम लोग पूरा वेब पेज एक साथ नहीं बनाते हैं, हम लोग Components अलग-अलग बनाते हैं, ठीक है, और उसको फिर जोड़ के हम लोग वेब पेज बनाते हैं। तो इस यूजर इंटरफेस में, इस वेब पेज में आप क्या कर सकते हो कि इस वेब पेज को Components के अंदर तोड़ सकते हो। और आप देख, जैसे देखो अब फॉर एग्जांपल एक चीज और बताता हूं मैं, जैसे देखो ये मान लो एक बटन है, ठीक है, ये स्टार्ट फ्री ट्रायल दिख रहा है आपको, ये एक बटन है और सिमिलर बटन ये रीड मोर है। तो क्या ये दो Component है? नहीं, ये एक ही Component है, क्योंकि देखो दोनों का बटन सेम ही स्टाइल है, ठीक है, सिर्फ अंदर का डेटा अलग है। यहाँ पे लिखा हुआ है स्टार्ट फ्री ट्रायल, यहाँ पे लिखा हुआ है रीड मोर, तो ये दोनों एक ही Component होगा, ठीक है, बस इसके अंदर डेटा अलग होगा। तो डेटा अलग कैसे करते हैं वो React में हमारे पास दिया हुआ है कि डेटा कैसे पास करते हैं, ठीक है, और डेटा कैसे डिफरेंट डिफरेंट डाल सकते हैं हम लोग एक ही Component में, ठीक है। आपका Component कॉपी पेस्ट होगा लेकिन उसके अंदर का डेटा बदल जाएगा। फिर जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे ये पूरा जो ब्लॉक है, यहाँ पे जो ब्लॉक दिखा रहा है हमारा, वही देखो तीन बार रिपीट हुआ है, बस अंदर का क्या है इसमें डेटा बदल गया है, इमेज बदल गया, टाइटल बदल गया, ठीक है। तो इसको भी हम लोग एक Component मान सकते हैं, राइट। तो देखो बेसिकली अब आपको कंफ्यूजन होगा, अगर मैं आपको बोलूं कि Components को आप कुछ भी बना सकते हो, तो आप कहोगे कि फिर हर एक चीज को हम लोग Component बनाएंगे, एक टेक्स्ट भी लिखा हुआ है उसको Component बनाएंगे। नहीं, Component वही चीज बनेगा जो रीयूजेबल है। मतलब समझो, देखो यहाँ पे मैंने क्या लिखा है कि so components are reusable building block in user interface. कोई भी चीज आप इंटरफेस कैसे बनाते हो, HTML, CSS और JS से। आप एक बटन भी बनाते हो तो HTML, CSS लगेगा, और अगर आप चाहो उस पर कुछ इफेक्ट डालना उस बटन पे तो आप JS लिख सकते हो, ठीक है। तो minimum HTML, CSS से बनाओगे ही कोई Component, और चाहो तो उसमें थोड़ा बहुत JS भी ऐड कर सकते हो इफेक्ट वगैरह के लिए, ठीक है। तो एक component HTML, CSS और JS से बनता है, बट हम डिसाइड कैसे करेंगे? जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप कहोगे कि फिर तो हम इस फैसिलिटी को एक अलग Component बना दें, इस वेबिनार को अलग Component बना दें, यहाँ पे जो सक्सेसफुल डिस्ट्रीब्यूटेड वाला जो है उस टाइटल को अलग Component बना दें। नहीं, आप बना तो सकते हो बट इतने चीजों में नहीं तोड़ना है। आपको किसमें तोड़ना है? जो रिपीट होगा, ठीक है। जैसे देखो यहाँ पे बटन रिपीट हो रहा है तो हमने क्या किया, हमारे वेबसाइट में देखना हर जगह बटन सिमिलर रहता है, तो हम लोग बटन को एक Component बना सकते हैं। यहाँ पे देखो एक ही फॉर्मेट तीन बार रिपीट हुआ है, ठीक है। ये वेबिनार वाला जो फॉर्मेट है ये तीन बार रिपीट हुआ है, तो अगर ये तीन बार रिपीट हुआ है तो हम लोग इसको क्या करेंगे, एक Component बना लेंगे, और जहां जहां रिपीट होगा उसको उसी Component को यूज करेंगे, बस उसके अंदर का डेटा चेंज कर देंगे, राइट। समझ में आ गया? तो हम लोग कैसे बनाते हैं, रीयूजेबल Components बनाते हैं। जैसे देखो मेन्यू, हो सकता है कि आपके वेबसाइट में दो जगह पे मेन्यू है, तो आप यहां पे क्या करोगे कि मेन्यू को एक Component बना लोगे, ठीक है। या फिर हो सकता है आप हर पेज में आपने क्या किया है, हर एक पेज में आप मेन्यू यूज कर रहे हो, तो इसका मतलब है कि मेन्यू हर जगह यूज हो रहा है, अलग-अलग पेज पे भी यूज हो रहा है तो भी उसको Component बनाएंगे, एक ही पेज पे एक से ज्यादा बार यूज हो रहा है तो भी उसको Component बनाएंगे, ठीक है। मतलब आपके पूरे वेबसाइट में अगर कोई भी चीज एक जगह से ज्यादा बार यूज होता है तो उसको हम लोग एक Component बना लेंगे। जैसे एक बटन हो सकता है, अब आप एक आदमी का प्रोफाइल के लिए तो ऐसा चीज डिजाइन नहीं करोगे, तो आप इसको भी Component बना सकते हो। हाँ, लेकिन अगर आपने एक ही आदमी के लिए बनाया है, एक ही बार यूज होने के लिए बनाया है, तो उसको Component मत बनाओ। ज्यादा Component भी बनाना बेकार होता है, ठीक है। उसको जब हम लोग कंबाइन कर रहे होंगे Component को एक पेज में तो उसी के साथ अटैच कर देंगे, ठीक है, राइट। तो इसलिए Component क्या होता है, रीयूजेबल बिल्डिंग ब्लॉक। तो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखो तो यहाँ पे जो जो चीज रीयूज हो रहा है उसको हम लोग Component बनाएंगे। जैसे अगर सर्च फॉर्म कहीं पे, अगर सारे पेज में हमारे पास सर्च फॉर्म है तो हम लोग क्या करेंगे, इसको Component बना देंगे। लेकिन अगर सिर्फ एक ही पेज पे ये सर्च पे बार है तो हम लोग इसको Component नहीं बनाएंगे, राइट। मतलब कोई भी चीज रिपीट हो रहा हो, चाहे इस पेज पे हो रहा हो चाहे किसी और पेज पे हो रहा हो, उसको हम लोग Component बना लेंगे, ठीक है। तो हम लोग Component कैसे चूज करेंगे कि क्या Component बनने वाला है जो रीयूजेबल होगा। तो हम लोग क्या करते हैं React में, हम लोग React में हमारा बेसिक काम होता है कि Components बनाना, और उसके बाद React को हम लोग बताते हैं कि कौन-कौन सा Component मिलके एक पेज बना है, ठीक है। हम लोग पहले एक टुकड़े टुकड़े में अपने वेबसाइट को Components में बनाएंगे, उसके बाद उन टुकड़ों को जोड़कर React को बताएंगे कि कौन कौन से टुकड़े कितने बार जुड़ के एक पेज बना है, ठीक है। डेटा उसमें चेंज होता रहेगा।
अब देखो क्या बेनिफिट है हमारे पास components में बनाने का, ठीक है, क्यों React फेमस हो रहा है, तो उसी का बेनिफिट क्या है, रीयूजेबिलिटी। पहली चीज, अगर आप यहाँ पे देखोगे तो हमारा क्या है, एक बार हमने एक बटन डिजाइन कर लिया तो उसको हम अपने पूरे वेबसाइट पे यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो एक तो हमारा हो गया कि हमने कोड एक बार किया और हर जगह अटैच हो रहा है, वरना आप क्या करते, इस रीडमी के लिए अलग डिजाइन करते, इसके लिए अलग डिजाइन करते, ठीक है। ऐसे ही करते थे हम लोग HTML CSS में, यहाँ पे अलग क्लास लगा के बना रहे हैं, यहाँ पे अलग क्लास लगा के बना रहे हैं, दोनों है सेम ही। तो इस चीज को रीयूजेबिलिटी ये क्या करता है, बढ़ा देता है आपका। और दूसरा चीज, help in maintaining code, code को मेंटेन करने में आसान कर देता। क्यों? अभी आपको एक पूरा पेज का कोड एक साथ दिखता था, अभी आपके पास क्या होगा, अलग-अलग components अलग जगह दिखेगा। मान लो एक कंप-, पूरे वेबसाइट में मान लो आप बटन चेंज कर रहे हो, ठीक है, तो आपको सिर्फ एक जगह पे जाके बटन का स्टाइल चेंज करना है या बटन का कुछ भी जो भी चेंज करना है आपको एक जगह पे करना है, और उस पूरे वेबसाइट में जहां जहां बटन यूज होगा ऑटोमेटिक चेंजेस हो जाएगा, ठीक है। पहले क्या करना पड़ता था, आपको हर एक पेज में जाके करना पड़ रहा होता है, हर एक पेज में जाके चेक करना होता है। तो क्या होता है कि कोड को मेंटेन करना हमारे लिए आसान हो जाता है। हमें पता है अगर बटन में चेंज करना है तो बटन वाले Component में जाके डायरेक्ट चेंज करो, ठीक है। तो इसलिए दो बेनिफिट है ऐसा Component बेस्ड वेबसाइट बनाने का या फ्रेमवर्क यूज करने का, या लाइब्रेरी बोल लो आप, फ्रेमवर्क तो नहीं बोलेंगे अभी हम लोग इसको, लाइब्रेरी बोलते हैं। तो ये React को यूज करने का फायदा हमारे पास क्या है, एक तो हम components बना के इसको रीयूज कर सकते हैं, दूसरा कोड को मेंटेन करना बड़ा आसान हो जाता है। अब देखो, अब यहाँ पे मैंने आपको ना एग्जाम्पल बताया है कि components कैसे बनाते हैं। अभी तक मैंने आपको क्या बताया कि जो भी चीज रीयूज होगा उसी को हम लोग Component बनाएंगे, राइट। अब देखो, ये जो हमारा यहाँ पे बटन हमने बनाया था, ये एक Component जो उसको हमने मैंने रेड सर्कल किया वो एक Component बन सकता है। क्यों? क्योंकि उसको रीयूज कर रहे हैं। तो देखो यहाँ पे बटन हमने बनाया तो वो देखो कितनी बार यहाँ पे यूज हो गया, तीन बार यहीं पे हो गया, और पेज बनाएंगे तो उसमें भी यूज होगा, तो ये Component बन गया। फिर यहाँ पे देखो जो टैग हमने यहाँ पे बनाया है, वेबिनार जो लिखा हुआ है यहाँ पे देखो, जहाँ पे सर्कल किया, सॉरी स्क्वायर बनाया है मैंने, ठीक है, रेड कलर का, तो वो देखो वो भी बार बार यूज हुआ है, ठीक है, तो उसको हम लोग Component बना सकते हैं। अब देखो ये जो तीन बार रिपीट हुआ है तो इसको भी हम लोग Component बना सकते हैं, ठीक है। अब देखो, अब एक चीज और गौर करने वाली बात है कि Component के अंदर भी कोई दूसरा Component यूज हो सकता है। जैसे फॉर एग्जांपल ये जो बड़ा वाला रेक्टेंगल मैंने रेड से बनाया है वो क्या है, वो एक Component बनाया है, लेकिन इस Component के अंदर हम कौन सा Component, दो Component यूज कर रहे हैं। एक तो बटन जो पहले से हमने अलग बनाया हुआ था और एक ये टैग वाला चीज Component बना रहे हैं, ठीक है। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, एक Component जो छोटा Component है वो बड़े Component के अंदर फिट हो सकता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि इस Component के लिए अलग चीज डिजाइन करेंगे, नहीं, हम लोग अगर इस Component के अंदर भी कोई दूसरा Component यूज करना चाहें तो कर सकते हैं। मतलब समझ रहे हो, Component बाय Component तोड़ा हुआ है और एक Component दूसरे Component के अंदर भी जा सकता है। जैसे देखो इस बड़े वाले Component के अंदर इस जो हमारा ब्लॉक दिख रहा है उसके अंदर हमने बटन Component यूज किया हुआ है और टैग वाला Component यूज किया हुआ है, ठीक है। तो आपको ये चीज याद रखना है कि तीन चार Component को मिला के भी एक Component बना सकते हैं हम लोग, राइट। और देखो यहाँ पे हमने ये टाइटल को Component नहीं बनाया, क्यों? क्योंकि ये चीज को रिपीटेड नहीं होता है, ठीक है। हमारा पैराग्राफ वगैरह हर जगह अलग-अलग थोड़ा बहुत रहेगा ही, और उसको Component बनाने की जरूरत नहीं, वो तो स्टाइल में एक बार हमने डाल दिया कि पैराग्राफ टैग इत-, इतने साइज का होगा तो उतने ही साइज का होगा, राइट। तो इस तरीके से आपको समझ में आ गया होगा कि हम लोग कम-, पहले देखो React जो है उसमें बस Component बनाते हो, उसको मिक्स करते हो, उसमें डेटा पास करते हो, यही है React, राइट। तो React स्टार्ट करने से पहले ही मैं आपको ये बताना चाहता था कि क्या चीज है Component और किन चीजों को हम Component बनाएंगे। ये नहीं कि हर चीज को Component बनाया जा रहा है, एक इमेज मिला उसको भी Component बना दिया, एक पैराग्राफ है, एक टाइटल है उसको भी Component बना दिया, नहीं, जिस चीज को हम रीयूज करेंगे वही Component बनेगा, राइट। और दूसरी चीज नोट करने वाली बात क्या है कि एक कम, छोटा Component दूसरे बड़े Component के अंदर भी फिट हो सकता है, ठीक है। तो हम लोग एक छोटा Component बनाएंगे और जब बड़े Component के अंदर हमें वो Component चाहिए होगा तो हम लोग उसको भी डाल सकते हैं। और इसी तरीके से जैसे देखो यहां पे हमने क्या किया, बटन Component और टैग Component दोनों को मिलाया और यहां पे एक इमेज लिया और एक टेक्स्ट लिया, ठीक है, और उसको मिला के एक Component बनाया। तो आपने देखा क्या किया, हमने कुछ Component लिया और कुछ रॉ HTML लिया। ये जो इमेज ले रहे हैं ये क्या है, HTML है नॉर्मल, इसको हमने Component नहीं बनाया। ये जो वेबिनार लिखा हुआ है येलो कलर का, इसको हमने Component नहीं बनाया। ये जो टाइटल है इसको Component नहीं बनाया। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, कुछ HTML को, कुछ React Component जो हमने बनाया हुआ है उसको दोनों को मिक्स किया। यहाँ पे देखो ऊपर यहाँ से यहाँ इमेज से लेके यहाँ कोरोना वायरस तक, यहाँ तक क्या है नॉर्मल HTML है। और उसके बाद हमने क्या किया, दो Component यूज कर लिया और इन लोगों को मिला के एक Component बना दिया। तो इसी तरीके से जब आप Component को मिलाते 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 आप क्या करोगे, एक वेब पेज बना दोगे पूरा, ठीक है। और जो चीज रिपीट नहीं हो रहा वो नॉर्मल HTML में लिख दो उस वेब पेज में, ठीक है। समझ में आ गया होगा। तो याद रखने वाली बात यह है कि in React we build component with HTML, CSS and JS। तो React में हम लोग करते क्या है, HTML, CSS और JS को मिला के components बनाते हैं, ठीक है। और उसके बाद उन components को मिला के एक पेज बना देते हैं। तो React में बेसिकली हम लोग क्या काम करते हैं, Component बनाते हैं HTML, CSS और JS का, मतलब वेब पेज का टुकड़ा बनाते हैं और उन टुकड़ों को जोड़ के फिर से हम लोग वेब पेज बना देते हैं, ठीक है।